अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर वेलकम कहती हूँ। आज जो टॉपिक हमने कवर करना है इस लेक्चर के अंदर, that is The Way of the World, जिसको लिखने वाले हैं William Congreve. हमारे जो राइटर हैं, इनकी अपब्रिंगिंग की बात की जाए तो वो आयरलैंड में हुई, जहाँ पे इन्होंने किलकेनी कॉलेज से अपनी एजुकेशन ली और वहीं पे इनकी मुलाकात जोनाथन स्विफ्ट से भी हुई थी। जोनाथन स्विफ्ट जो कि एक बहुत फेमस सैटरिस्ट हैं, जिन्होंने गुलिवर्स ट्रेवल भी लिखा है। एनी हाउ उनसे इनकी मुलाकात हुई, ये दोनों एक ऐसे दोस्त बन गए जो कि लाइफ लॉन्ग फ्रेंड थे। काफ़ी अच्छी दोस्ती रही इनकी। फर्दर मोर इन्होंने ट्रिनिटी कॉलेज से भी एजुकेशन ली जो कि डबलिन में था। इसके बाद कंग्रीव लंदन में मूव कर गए लॉ के स्टडी के लिए, लेकिन जब वो लॉ के स्टडी के लिए गए थे तो इन्होंने अपना करियर चेंज कर लिया। इन्होंने प्ले राइटिंग शुरू कर दी थी लंदन जाके। जब ये लंदन गए, जब इन्होंने प्ले राइटिंग शुरू की तो इन्होंने अपनी लाइफ के अंदर जो प्लेस लिखे वो फाइव प्लेस थे, जिनमें फोर कॉमेडीज़ थी और एक ट्रेजेडी थी। और जिस ड्यूरेशन में इन्होंने अपने वर्क्स प्रोड्यूस किए वो ड्यूरेशन 1693 से 1700 का ड्यूरेशन था। इनमें से कई इनके प्लेस थे जो कि रेस्टोरेशन पीरियड के अंदर बहुत ज़्यादा फेमस हो गए थे, जैसे कि हमारा respective play The Way of the World, ये भी रेस्टोरेशन पीरियड के अंदर ही प्रोड्यूस किया गया था और उस पीरियड में काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ था। इन्होंने एज अ प्ले राइट बहुत थोड़ा काम किया, जल्द ही इन्होंने रिटायरमेंट ले ली थी। उसके बाद जब इनकी लाइफ के अंदर मैरिटल की बात की जाए तो इन्होंने कभी भी शादी नहीं की थी, लेकिन इनके काफ़ी ज़्यादा एक्ट्रेस के साथ अफेयर्स भी थे। फर्दर मोर इनकी डेथ की बात की जाए तो इनका कैरेज एक्सीडेंट हुआ था, मतलब एक कैरेज में थे तो इनका एक्सीडेंट हो गया था। उस एक्सीडेंट से इनको काफ़ी ज़्यादा ज़ख्म मिले थे, वाउंड्स मिले थे। उस वाउंड्स की बेस पे इनकी डेथ हो गई थी और इनको Poets Corner in Westminster Abbey में दफनाया गया था, बरिड किया गया था। और ये वो जगह है जहाँ पे बड़े-बड़े राइटर्स को दफनाया जाता है। क्लियर? तो ये था थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हमारे राइटर के अबाउट। और जो प्ले हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट की बात की जाए तो ये रेस्टोरेशन पीरियड के अंदर लिखा गया था। रेस्टोरेशन पीरियड वो टाइम पीरियड था जिस टाइम पे चार्ल्स सेकंड जो थे उनकी मोनार्की की बात की जाए, रूलरशिप की बात की जाए, वो रिस्टोर्ड हुआ था। और फर्दर मोर ये वो टाइम था जिस टाइम पे अगर हम सोसाइटी के लिहाज से बात करें तो सोसाइटी के अंदर मैरिज, कैपिटल एंड लॉज, ये सिस्टम जो थे बड़े आम थे। ये जो हमारा प्ले है इसके की फैक्ट्स की अगर बात करें तो फुल टाइटल स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है, The Way of the World. ये लेट 1699 से अर्ली सेवनटीन हंड्रेड के ड्यूरेशन में लिखा गया था। इस प्ले को लंदन में लिखा गया था। इसकी पब्लिकेशन डेट 1700 मार्च है। लिटरेरी पीरियड मैंने आपको बता दिया, रेस्टोरेशन पीरियड था इसके अंदर। जेनरा इसका कॉमेडी था, ठीक है, कॉमेडी के कॉन्टेक्स्ट में लिखा गया है।
प्ले में अगर हम सेटिंग की बात करें तो प्ले में सेटिंग लंदन है। ज़्यादातर प्ले जो है वो लेडी विशफोर्ट्स के घर में हुआ है। लेडी विशफोर्ट जो है वो भी एक करेक्टर है इस स्टोरी का, उनका क्या रोल है जब हम स्टोरी डिस्कस करेंगे हमें क्लियर हो जाएगा। तो एनी how time को वेस्ट किए बगैर जो हमारे प्ले की समरी हम करते हैं शुरू। अब ये स्टोरी होती है एराबेला नाम की एक लड़की से। स्टोरी में एराबेला का एक हस्बैंड था जिसकी डेथ हो चुकी हुई है। इसके हस्बैंड का नाम लैंग्वेज था, लेकिन जब इसके हस्बैंड की डेथ हुई तो डेथ से पहले वो बहुत सारे पैसे अपनी वाइफ के लिए छोड़ के चला गया था। अब जब एराबेला के हस्बैंड की डेथ हो गई, एराबेला ने अपने हस्बैंड के डेथ के बाद मिरेबल नाम के एक लड़का था जिसका फुल नेम था एडवर्ड मिरेबल, उसके साथ टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया। काफ़ी टाइम तक इन दोनों का अफेयर चलता रहा। ये एक सीक्रेट अफेयर था, लेकिन इन दोनों ने शादी नहीं की थी। एडवर्ड मिरेबल ने एक पर्सन को पसंद किया एराबेला के लिए, उसका नाम था फेनल, और एराबेला की शादी फिर बाद में फेनल के साथ हो गई। मीन्स अब स्टोरी में जो एराबेला है वो मिसेस फेमस फेनल के नाम से जानी जाएंगी, ठीक है। अब एडवर्ड मिरेबल ने एराबेला से खुद शादी क्यों नहीं की? स्टोरी में ये रिवील नहीं किया गया। कनग्रीव ने हम लोगों को ये बात नहीं बताई कि इसने खुद शादी क्यों नहीं की, लेकिन इसकी शादी इसने फेनल से क्यों करवाई ये बात रिवील की गई है। वो इसलिए क्योंकि मिराबेल को डर था कि एराबेला और मिराबेल ने काफ़ी टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंड किया है, कहीं एराबेला जो है वो कंसीव ना कर ले और लोगों को ये बात पता ना लग जाए कि मिराबेल का और एराबेला का आपस में अफेयर रहा है और ये बगैर शादी के एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते रहे हैं। इसी डर की वजह से एराबेला की शादी फेनल से कर दी गई थी। अब एराबेला और मिराबेल दोनों का अफेयर फर्दर नहीं था, मीन्स अब इनका अफेयर ख़त्म हो चुका हुआ था, लेकिन दे वर स्टिल फ्रेंड्स, वो फिर भी दोस्त थे, अच्छे दोस्त थे। अब स्टोरी में आगे क्या होता है, ये जो एडवर्ड मिराबेल होता है ना, इसको एराबेला की कज़न जिसका नाम मिलामेंट होता है वो पसंद आ जाती है और एडवर्ड मिराबेल मिलामेंट के साथ शादी करना चाहता है। ये जो मिलामेंट होती है जो कि एराबेला की कज़न है, ये लेडी विशफोर्ड के साथ रहती है। लेडी विशफोर्ड कौन है? ये एराबेला की मदर है। और अब एडवर्ड मिराबेल को मिलामेंट से शादी करने के लिए जो लेडी विशफोर्ड थी उनकी परमिशन चाहिए थी। क्यों? क्योंकि अगर लेडी विशफोर्ड परमिशन देती और मिराबेल की और मिलामेंट की शादी करवाती अपनी परमिशन के साथ, तो फिर डोरे के तौर पे इन्होंने सिक्स थाउजेंड पाउंड भी देना था। और अगर ये दोनों मिरेबल और मिलामेंट अपनी मर्ज़ी से शादी कर लेते तो इनको ये सिक्स थाउज़ेंड पाउंड नहीं मिलना था। तो इसीलिए मिलामेंट से शादी के लिए मिराबेल ने लेडी विशफोर्ड की चापलूसियाँ करना शुरू कर दी, तारीफ़ें करना शुरू कर दी, ताकि किसी तरह से वो मान जाए। बहुत ज़्यादा अटेंशन दिखाना शुरू कर दी। लेकिन अब यहाँ पे हुआ क्या? लेडी विशफोर्ड को लगा कि जो मिराबेल है वो उसको पसंद करने लग पड़ा है। जब लेडी विशफोर्ड को लगा कि मिराबेल उनको पसंद करने लग पड़ा है तो लेडी विशफोर्ड की एक दोस्त थी मिसेस मारवुड। उन्होंने क्लियर किया लेडी विशफोर्ड को कि ये जो लड़का है एडवर्ड मिराबेल, ये आपको नहीं बल्कि ये मिलामेंट को पसंद करता है। अब जब लेडी विशफोर्ड को पता लगता है कि मिराबेल लेडी विशफोर्ड को नहीं बल्कि मिलामेंट को पसंद करता है और वो उनसे शादी करना चाहता है और उसको शादी के लिए मेरी परमिशन चाहिए, तो वो गुस्से में आ जाती है और वो कहती है मैं मिराबेल को मिलामेंट से शादी करने के लिए कभी भी परमिशन नहीं दूंगी और कभी भी इन दोनों की शादी होने ही नहीं दूंगी। तो अब लेडी विशफोर्ड की परमिशन की ज़रूरत क्यों थी? मैंने पहले ही आपको रीज़न बता दिया, वो है मनी, पैसा। क्योंकि अगर लेडी विशफोर्ड की परमिशन से शादी होती तो ये सिक्स थाउजेंड डॉलर की जो रकम है डॉलर की, ये इनको फिर मिलती, वरना कुछ भी ना होता, कुछ भी ना आता इनके पास। और जब प्ले की ओपनिंग होती है ना, तो उस ओपनिंग में लेडी विशफोर्ड के घर एक पार्टी चल रही थी, वहाँ पे मिरेबल भी आता है। और जब मिरेबल उस पार्टी के अंदर आता है तो लेडी विशफोर्ड जो है वो बहुत ज़्यादा इंसल्ट करती है मिरेबल की और सबके सामने कहती हैं कि तुम इस पार्टी से चले जाओ। तो उस टाइम पे एडवर्ड मिरेबल को ये बुरा नहीं लगा कि लेडी विशफोर्ड ने सबके सामने इसको इंसल्ट किया और यहाँ से चले जाने को कहा, बल्कि इसको बुरा इस बात का लगा कि मिलामेंट वहाँ पे उस टाइम पे चुपचाप बैठी थी, मिलामेंट ने कुछ भी नहीं कहा था। तो इसीलिए अब जो है एडवर्ड वो अपने आप से इस चीज़ का मतलब एग्रीमेंट कर लेता है खुद के साथ ही कि मैं जो हूँ ना अब इस तरह से फोर्स करके रहूँगा कि जो लेडी विशफोर्ड है वो मेरी और मिलामेंट की शादी की जो परमिशन है वो देकर रहेगी। और वो कहता है मैं शादी करूँगा तो मिलामेंट से ही करूँगा और लेडी विशफोर्ड से परमिशन लेकर ही करूँगा। मतलब वो इसको अपने लिए एक चैलेंज समझ लेता है और फिर ये अब उसके लिए प्लानिंग करता है। और उस प्लानिंग का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो है वो फॉइबल होती है। और ये फॉइबल कौन है? ये फॉइबल बेसिकली लेडी विशफोर्ड की फैमिली के अंदर एक सर्वेंट होती है। और मिराबेल जो है ना, मिराबेल इस फॉइबल को लालच देता है और लालच दे के इसकी शादी अपने दोस्त वेटवेल से करवा देता है। और ये ऐसा क्यों करता है? क्योंकि जो ये जो फेबल है ना, इसको बहुत से सीक्रेट्स पता हैं इस घर के, लेडी विशफोर्ड के घर के, स्पेशली फेनल के बारे में इसको बहुत से सीक्रेट्स पता हैं। तो इसीलिए ये शादी करवा देता है अपने दोस्त वेटवेल की फॉइबल के साथ। और ये फेनल कौन था? ये फेनल वही जिसकी शादी एरेबेला के साथ हुई थी।
अब फेनल के सीक्रेट्स में से एक सीक्रेट ये भी था मिसेस मारवुड। कौन है Mrs Marwood? Mrs Marwood basically Lady Wishfort और जो उनकी वाइफ हैं, मींस अराबेला है, अराबेला और लेडी विशफोर्ट की फ्रेंड है मिसेस मारवुड, और फेनल का मिसेस मारवुड के साथ अफेयर चल रहा है। और मिराबेल को शक होता है कि मिसेस मारवुड का और फेनल का आपस में अफेयर चल रहा है, और फॉयबल और मिनिसिंग इन दोनों ने बेसिकली इनके अफेयर को देखा भी होता है। इन दोनों को पता होता है कि हाँ इन दोनों का अफेयर चल रहा है, लेकिन ये दोनों कसम खाते हैं मारवुड से, कहते हैं कि हम किसी को भी आपके अफेयर के बारे में नहीं बताएंगे। तो क्योंकि ये सीक्रेट पता है फेबल को, इसीलिए वो फेबल की शादी विटविल से करवाता है, ठीक है। और ये इसका प्लान का एक पार्ट था। और स्टोरी में दूसरी तरफ जो मिराबेल है वो और फेनल है वो, ये दोनों आपस में बैठ के कार्ड्स खेल रहे थे। और जब ये दोनों आपस में कार्ड्स खेल रहे थे, हालांकि दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं, तो कार्ड्स खेलते हुए मिराबेल फेनल को हिंट देता है कि मुझे पता है तुम्हारा मिसेस मारवुड के साथ चक्कर चल रहा है। और फेनल और मिसेस मारवुड के अफेयर के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है, जो कि अब हमारे करेक्टर यानी कि मिराबेल को भी पता चल चुकी हुई है। अब जिस टाइम ये दोनों बातें कर रहे थे, उसी दौरान मिराबेल फेनल को ये भी बताता है कि मिलामेंट से बहुत प्यार करता है। ये चीज़ सुन के फेनल इनकरेज करता है मिराबेल को कि अगर वो उससे प्यार करता है तो उससे से शादी कर ले। थोड़ी देर बाद दो आदमी आए, एक का नाम था विटवुड, दूसरे का नाम था प्यूटुलेंट। ये दोनों बेसिकली सर्वेंट थे मिराबेल के। ये दोनों मिराबेल के पास आते हैं और आके बताते हैं कि जो मिसेस सॉरी जो लेडी विशफोर्ट है ना, वो लेडी विशफोर्ट मिलामेंट की शादी अपने एक अंकल हैं सर रोलैंड, उनके साथ करना चाहती है, उनके साथ प्लान कर रही है। और शादी इसलिए करी क्योंकि सर रोलैंड के पास बहुत ज़्यादा पैसा है। अब एक और इम्पोर्टेंट बात, ये सर रोलैंड कौन है किसी को भी नहीं पता कि ये भी मिराबेल की एक प्लानिंग है। एक्चुअली में सर रोलैंड नाम का कोई करेक्टर एग्जिस्ट करता ही नहीं है। एक्चुअली में मिराबेल का एक सर्वेंट था, उस सर्वेंट के जो भेस था, जो फेस था, उसको डिस्गाइज करके, यानी कि उसकी शक्ल को डिस्गाइज करके इसने उसके करेक्टर को चेंज करके सर रोलैंड बना दिया है। और ये जैसा प्लान कर रहा था बिल्कुल वैसा ही हो रहा था, मतलब जो इसकी प्लानिंग थी बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग सारी सिचुएशन चल रही थी। लेकिन स्टोरी में ऐसा ट्विस्ट आता है कि जो एडवर्ड मिराबेल है उनकी सारी प्लानिंग मिसेस मारवुड सुन लेती हैं। अब मिसेस मारवुड को एडवर्ड मिराबेल की जो प्लानिंग है वो पता चल जाती है। तो इसके बाद क्या होता है स्टोरी के अंदर, जब मिसेस मारवुड ने ये सारी प्लानिंग सुन ली तो डायरेक्ट जाके ये सारी प्लानिंग जाके अपने आशिक, अपने जिनके साथ अफेयर चल रहा है फेनल, उनको बता दी। और यहाँ पे इन दोनों ने ये प्लानिंग की, मीन्स फेनल ने और मिसेस मारवुड ने, ये फैसला किया कि ये दोनों मिल के मिराबेल को भी बर्बाद कर देंगे और जो लेडी विशफोर्ड हैं उनको भी ब्लैकमेल करने वाले हैं। तो स्टोरी में उसी दौरान क्या होता है, जो मिलामेंट थी ना वो मिराबेल का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है। और स्टोरी में एक और पर्सन है सर विलफुल, इसकी आंटी सर विलफुल नाम का भी एक पर्सन होता है, उसके साथ भी मिलामेंट की शादी करवाना चाहती थी, ये उसका प्रपोजल जो है वो रिजेक्ट कर देती है। और मिलामेंट कहती है कि अब वो शादी करेगी तो मिराबेल से ही शादी करेगी। और on the other hand Marwood और फेनल फुल प्लानिंग कर रहे थे कि जो मिराबेल का प्लान है वो फेल हो जाए। इन्होंने मिलकर दोनों ने, मारवुड ने और फेनल मिलके जो जितने सर्वेंट्स थे तकरीबन मिराबेल के, उनको भी अरेस्ट करवा दिया था। इन्होंने जो फोइबल धोखा दे रही थी उसके बारे में भी रिवील रिवील किया लेडी विशफोर्ड को, और साथ ही साथ इन्होंने सर रोलैंड की जो ट्रू आइडेंटिटी थी वो भी रिवील की, बताया कि ये वेटविल है जो कि एक सर्वेंट है मिराबेल का। इसके अलावा इन्होंने दोनों ने मिलके, मीन्स मारवुड ने और फेनल ने मिलके लेडी विशफोर्ड को ब्लैकमेल करना भी शुरू कर दिया, उनको धमकाना भी शुरू कर दी। इसने कहा लेडी विशफोर्ड को कि मैं जानता हूँ कि आपने क्यों जो एराबेला है उसकी शादी मेरे से की थी। कहते मुझे पता लग गया है एराबेला का अफेयर चल रहा था पास्ट में मिराबेल के साथ, और आपने मुझे इस अफेयर के बारे में नहीं बताया, और एराबेला की आइडेंटिटी को सिक्योर करने के लिए, उसकी रिस्पेक्टफुल वे में उसको सिक्योर करने के लिए उसकी शादी मेरे साथ कर दी, आपने मुझे भी धोखा दिया है। और आपको क्या करना होगा, आपको जितने भी आपका पैसा है, जो भी आपका फॉर्चून है, जो मिलामेंट का फॉर्चून है और मिसेस फेनल यानी कि एराबेला के पैसे हैं, वो सारे के सारे मुझे देने होंगे, वरना मैं जो एराबेला का अफेयर था मिराबेल के साथ वो पूरे टाउन वालों को बता दूंगा। और जब मैं ऐसा करूँगा तो इससे ये होगा कि जितना भी टाउन है वो आपकी फैमिली के बारे में काफ़ी डिस्ग्रेस वे में डिस्कशन करेगा, आपकी फैमिली को काफ़ी ज़्यादा इंसल्ट फेस करना पड़ेगी, बेइज्जत होके रह जाएगी। और इसी के साथ साथ मेरी एक और शर्त है, वो शर्त ये है कि आपने भी जब तक मैं ना कहूँ किसी से शादी नहीं करनी, क्योंकि अगर आप किसी से शादी कर लेंगे तो जो आपके नाम पैसा है वो आपके जिस शोहर, जिस हस्बैंड के साथ शादी करेंगी, जिस पर्सन के साथ शादी करेंगी, उसके नाम भी चला जाएगा, और मैं ऐसा हरगिज़ नहीं दूंगा, सारा पैसा मैं खुद लेके रहूँगा। ऐसे में जो मिलामेंट थी उसने अपने हिस्से के जो शेयर्स थे, जो प्रॉपर्टी थी, उसको बचाने के लिए कहा कि मैं सर विलफुल के साथ शादी करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि अगर वो सर विलफुल के साथ शादी करती तो इससे जो मिलामेंट थे उसके जितने भी पैसे थे वो सिक्योर हो जाते। लेकिन स्टिल जो लेडी विशफोर्ड थी और एराबेला थी, इनके जो पैसे थे वो सिक्योर नहीं हो सकते थे। और जितना भी फॉर्चून था लेडी विशफोर्ड का वो सब कुछ उनके आंखों के सामने जा रहा था। All seems lost for Wishfort. लेकिन इस सूरत हाल में जो मिराबेल था वो आया और इसने इनकी फैमिली की हेल्प की।
मिराबेल ने कहा लेडी विशफोर्ड को कि अगर आप चाहती हैं मैं आपको बचा लूँगा, लेकिन इस सूरत हाल में आपको अपनी जो नीज़ है मिलामेंट, उसकी शादी मेरे से करनी होगी। लेडी विशफोर्ड कहती हैं अगर तुम हमें रेस्क्यू कर लोगे, बचा लोगे इन सब चीज़ों से, हमारे शेयर्स को, हमारे फॉर्चून को बचा लोगे, तो ठीक है मैं मिलामेंट की शादी तुमसे कर दूंगी। तो फिर मिराबेल जो है वो अपनी पहली ट्रिक सबके सामने प्रेजेंट करता है। वो मेनिस और फॉइबल को बुलाता है और मेनिस और फॉइबल जो है वो रिवील करते हैं फेनल और मिसेस वुड के मारवुड के बारे में, और वो बताते हैं कि मिसेस मारवुड का और फेनल का जो है वो अफेयर चल रहा है। तो ये चीज़ देख के लेडी विशफोर्ड जो है वो इतना सेटिस्फाई नहीं फील करती, वो कहती ये इसका प्लान था, ये तो अजीब सा प्लान था, इससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। फिर इसके बाद जो मिराबेल है वो अपना सेकंड प्लान, सेकंड ट्रिक दिखाता है। वो उसमें क्या दिखाता है कि जब बिल्कुल स्टार्टिंग का टाइम टाइम था तो एराबेला और मिराबेल का अफेयर था, ये बात आपको स्टोरी में मैं बता चुकी हूँ। तो जिस टाइम पे एराबेला की शादी फेनल से हो रही थी, उस टाइम पे एराबेला ने अपना ट्रस्टी मिराबेल को बना दिया था। मतलब जितनी भी प्रॉपर्टी, जो भी चीज़ें एराबेला के नाम थी, एराबेला ने वो सब के सब मिराबेल के नाम कर दी हुई थी, क्योंकि इनको ये डर था कि कहीं ना कहीं कल को जो फेनल है, जब उसकी शादी एराबेला से होनी है तो वो इनको चीट करने की कोशिश ना करे, और वो इनको चीट करने की कोशिश कर सकता है और इनकी जितनी भी प्रॉपर्टी है वो हथियाने की कोशिश कर सकता है, अपने हाथ में लेने की कोशिश कर सकता है। क्योंकि अब सारा कुछ एराबेला का मिराबेल के नाम है तो फेनल कुछ भी नहीं कर सकता। तो फेनल जो कि एंटागोनिस्ट था इस प्ले का, उसकी हार हो गई। क्यों? क्योंकि उसके पास एराबेला का पैसा जा ही नहीं सकता था। एराबेला ने सारा पैसा लगा ही मिराबेल के नाम दिया था, और मिसेस मारवुड भी कोई पैसा, सॉरी जो sorry wish Mrs sorry sorry excuse me, यहाँ पे वर्ड है विशफोर्ड, जो मिसेस विशफोर्ड थी, लेडी विशफोर्ड, वो भी कोई भी पैसा दे ही नहीं सकती थी फेनल को, क्योंकि जो पैसे मेन थे वो मिराबेल के नेम थे। ठीक है, अब हुआ क्या, फेनल और मारवुड की हो गई हार, और फेनल और मारवुड को फिर पड़ी मार। ठीक है, इन दोनों की एंड पे फिर पटाई होती है, क्योंकि इन्होंने चीट करने की कोशिश की। एक तो अफेयर चला के एराबेला को चीट करने की कोशिश की, दूसरा फेनल ने इन दोनों की, लेडी विशफोर्ड की और एराबेला की पैसे हथियाने की कोशिश की थी। फिर इन दोनों की मार के बाद जितना भी लेडी विशफोर्ड का और मिसेस फेनल का पैसा था वो सेव हो चुका है, इनकी रेपुटेशन भी सेव रही, इनका फॉर्चून भी सेव रहा। सर विलफुल जिनके साथ इंगेजमेंट हुई थी मिलामेंट की, जो कि मिलामेंट ने एग्री कर लिया था कि वो सर विल्फ से शादी कर लेगी ताकि उनके शेयर्स और पैसे बच चुके बच जाएं, वो भी मिलामेंट को रिलीज़ कर देते इंगेजमेंट से, अपनी इंगेजमेंट को प्रोसीड नहीं करते ताकि मिलामेंट की शादी मिराबेल से हो जाए।
और इसके अलावा खुद वो ट्रैवलिंग के लिए निकल जाते हैं। और फिर मिराबेल ने जितनी भी प्रॉपर्टी थी एराबेला की वो उसको वापस कर दी और कहा कि प्रॉपर्टी ही एक रास्ता है जिसके साथ तुम अपने हस्बैंड फिनल के ऊपर दबाव बना के रख सकती हो। ठीक है, सर विलफुल एक अच्छे आदमी थे, एक जेंटलमैन थे और इसके बाद ये वेटवेल था जो कि प्रॉपर्टी के सारे पेपर्स लेके आया था ऑन द स्पॉट, जिस टाइम पे मिराबेल ने बुलाया था कि प्रॉपर्टी के पेपर्स लेके आओ और सबको तब बताया था कि एराबेला की सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम पे है। ठीक है, ये थी हमारी स्टोरी। स्टोरी की हैप्पी एंडिंग हुई और स्टोरी हमारी हो गई ख़त्म। स्टोरी स्टोरी में जो इम्पोर्टेंट थीम थे वो मनी का था, सोशल क्लास का था, इनहेरिटेंस का थीम इम्पोर्टेंट था, अडल्ट्री का और मैरिज का थीम इम्पोर्टेंट था, विमेन का थीम इम्पोर्टेंट था स्टोरी के अंदर। इसके अलावा विट्स एंड फूल्स का थीम, मेन वर्सेस वीमेन का थीम है और लव एंड मनी का theme, jealousy, deceit and intrigue का थीम इम्पोर्टेंट था। तो आई होप कि आपको स्टोरी क्लियर हो चुकी होगी, इसमें कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रही होगी। टोटल फाइव सीन्स थे इसके अंदर, sorry to say total five acts थे इसके अंदर। सीन्स इसके अंदर बहुत ज़्यादा थे तभी इसकी स्टोरी कॉम्प्लिकेटेड थी, लेकिन मैंने जितना ईजी हो सकता था आपको करके बता दी। Thank you for watching this video, stay tuned with us. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, दुआ में खास याद रखिएगा। Take care.